दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको जो फ्रिज का जो कंप्रेसर होता है ना उसके बस सब कुछ डिटेल्स कवर करने वाला हूँ। फ्रिज का कंप्रेसर कितना रेट लेता है एंड कहाँ पे मिलेगा एंड कौन सा कंप्रेसर हम किस फ्रिज में यूज़ कर सकते हैं, मतलब सिंगल डोर वाला डबल डोर में यूज़ कर सकते हैं या फिर डी फ्रिज में यूज़ कर सकते हैं या फिर डी फ्रिज में जो कंप्रेसर लगता है उसका क्या रेट है, सब कुछ बताऊंगा दोस्तों आज के इस वीडियो में। वीडियो दोस्तों बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको यदि यदि फ्रिज खराब हो चुका है या फिर यदि आप फ्रिज का रिपेयरिंग का काम करते हो या फिर उसका काम सीखने वाले, कुछ भी हो, आपको यदि फ्रिज का कंप्रेसर के रिलेटेड कोई भी डाउट या क्वेश्चन है आज की इस वीडियो में आपको सॉल्व हो जाएगा। चलिए दोस्तों यहाँ पे कुछ डिफरेंट ब्रांड का जो कि कंप्रेसर फिलहाल मेरे पास है, यहाँ पे कुछ चेंज भी किया हूँ। ये वाला जैसे पुराना कंप्रेसर इसके अंदर रखा है जो कि आ, मतलब मैक्सिमम दोस्तों मैं यहाँ पे वर्लपूल कंपनी का ही जो कि हमारे यहाँ पे मिलता है उसका जो कि चेंज करके मतलब वर्लपूल कंपनी का जो कि कंप्रेसर लगाया हूँ, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो कि उसके बाद जो कि मिलने लग गए ब्लू स्टार, तो ब्लू स्टार का स्टार का भी लगाया तो ब्लू स्टार का भी जो कि बहुत ही अच्छे से कूलिंग करता है। तो यहाँ पे दोस्तों सिर्फ बहुत अच्छे से कूलिंग करता है इसका मतलब नहीं बहुत अच्छा कूलिंग करेगा वो। दोस्तों आपको चूज करना पड़ेगा कौन सा कंप्रेसर आप कौन सा फ्रिज में यूज कर रहे हैं, तो उस हिसाब से दोस्तों वो वाला कूलिंग देता है, ठीक है। उसके बाद किस टाइप से आप उसके अंदर गैस फिलिंग किए हैं, यदि दोस्तों आप उसके अंदर गैस फिलिंग अच्छे से कर दिए तो अच्छा ही कूलिंग देगा। उसके बाद दोस्तों यदि आप सिंगल डोर का यदि कंप्रेसर है उसके बाद दोस्तों यदि आप डीप फ्रिज के अंदर यूज करोगे तो आपका दोस्तों अच्छे से कूलिंग नहीं दे पाएगा, क्योंकि उसके अंदर जो उसका पिस्टन है उसका दोस्तों उतना पावरफुल नहीं है। चलो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको कंप्रेसर को कुछ अनबॉक्सिंग करके दिखा देता हूँ किस टाइप से जो कि कंप्रेसर होता है। उसके बाद दोस्तों हम आगे बात करेंगे कौन सा फ्रिज के अंदर कौन सा कंप्रेसर लगाना चाहिए। उसके बाद दोस्तों हम बताएंगे आपको कंप्रेसर का प्राइस, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक ब्लू स्टार का खोल के दिखा देता हूँ। Refrigerator Compressor जैसे बॉक्स का पैकेजिंग है एंड यहाँ पे जो कि ब्रांड का लोगो, उसके बाद ब्रांड के बारे में बाद में बात करना, फास्ट कूलिंग ऐसे बहुत सारे जैसे सब वगैरह वगैरह लिखते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम इसको खोलते हैं, खोलने के बाद दोस्तों हम बताएंगे ये दोस्तों सिंगल डोर का जो कि ये कंप्रेसर है। तो ये दोस्तों एक पुराना कंप्रेसर है, इसको चलो साइड में रखते हैं, इसको खोलते हैं, ठीक है। चलो दोस्तों हम इसको खोल के आपको दिखाते हैं इसके अंदर क्या कुछ एक्सेसरी मिलता है, ठीक है। वो खोलते खोलते तब तक दोस्तों हम कुछ इसका जो कि आपको डिटेल्स देने दे देते हैं। तो क्या कुछ बॉक्स के अंदर प्राइस मेंशन, मॉडल वगैरह सब कुछ मैं आपको बता देता हूँ। बॉक्स के अंदर दोस्तों प्राइस जैसे कि मेंशन है चार हजार छः सौ रुपया, ठीक है। यहाँ पे जो कि ब्लू स्टार का कस्टमर केयर का नंबर, कुछ भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। एंड बाकी यहाँ पे उसका जो कि मॉडल है, ठीक है दोस्तों। बाद में दोस्तों अभी दोस्तों हम इसको आपको खोल के दिखाते हैं, जो कि खोलने के बाद यहाँ पे कुछ इस टाइप का इसका पैकेजिंग है। कंप्रेसर को हम बाहर निकालते, उसके बाद इसका हम एक्सेसरी आपको दिखाते हैं। तो इसके अंदर दोस्तों ये दोस्तों सिंगल डोर का कंप्रेसर है। तो सिंगल डोर का मैक्सिमम जो कि कंप्रेसर के अंदर कैपेसिटर नहीं रहता है, जो कि डबल डोर का होगा तो उसके अंदर कैपेसिटर आपका रहेगा। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो कि है हमारा कंप्रेसर, और ये दोस्तों जो कि इसका कुछ मॉडल नंबर, ठीक है, जो कि 43 है इसका मॉडल, अब मतलब 43 के एल। यहाँ पे दोस्तों ये ब्लू स्टार का है। एंड यहाँ पे दोस्तों कंप्रेसर अंदर कोई भी जो कि ब्लू स्टार का लोगो वोगो कुछ भी नहीं मिलेगा, जो कि कॉमन सा जो कि मॉडल आप बोल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों ये जो कि सिंगल डोर का जो कि कंप्रेसर है, इसका प्राइस दोस्तों जो कि हमसे लिया है चौबीस सौ पचास रुपया ओनली, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों इसका जो कि कंप्रेसर है ये दोस्तों सिंगल डोर के अंदर आप यूज कर सकते हो। एंड आपका यदि डबल डोर है फ्रिज तो उसके अंदर भी आप इजीली इसको लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। थोड़ा जस्ट मामूली सा कम कूलिंग देगा लेकिन दोस्तों चल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा यदि आपका डबल डोर का जो कि उसका फैन का क्वालिटी अच्छा है तो, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों बाकी ओवरऑल आपको हम दिखाते हैं, ये सेम टू सेम है, लेकिन इसे दोस्तों आप दूसरा मैं आपको दिखा रहा हूँ जो कि आपको 300 लीटर वाला जो डीप फ्रीज है उसके अंदर आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों और एक जो कि है हमारा सिंगल डोर का कंप्रेसर, तो उसको दोस्तों हम खोल के आपको दिखाते हैं जो कि वर्लपूल कंपनी का। इसका भी दोस्तों सेम वही है, ये दोस्तों नहीं ये वाला है। इसके अंदर दोस्तों देख सकते हो चार हज़ार दो सौ रुपया है ये वाला जो कि डबल डीप फ्रीज का है। इसको खोलो, इसको खोल के हम दोस्तों आपको दिखाते हैं। यहाँ पे दोस्तों इस वर्लपूल का है, इसका भी दोस्तों मॉडल है, मॉडल के हिसाब से इसका मॉडल मैं आपको बताता हूँ क्या है कि डबल डोर का जो डीप फ्रीज का जो कि लगाने का जो कंप्रेसर जो लगता है उसके अंदर देख सकते हो क्या कुछ मिलता है। एक कैपेसिटर मिलता है और हाई क्वालिटी का जो कि इसके अंदर रिले एंड मतलब हाई क्वालिटी का रिले भी मिल जाता है, ठीक है। उसका दोस्तों ये देख सकते हो इसका मॉडल है सो fifty one A S F fifty one X, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मैक्सिमम हर मॉडल का जो कंप्रेसर है उसके अंदर जो कि गैस चार्जिंग रहता है आर एक सौ चौंतीस, इसके अंदर भी है, ये ब्लू स्टार है उसके अंदर भी है। मैक्सिमम जितना भी कंप्रेसर दिखेगा वही है आर एक सौ चौंतीस, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों इसका जो कि कूलिंग कैपेसिटी वगैरह सब कुछ मेंशन है, जैसे कि वहाँ पे आपको मैं आपको दिखाया था A S F fifty one X, ठीक है। तो यहाँ पे भी वैसे लिखा होगा फिफ्टी वन एक्स, यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो ये कि ये वाला मॉडल हमने परचेस किया हूँ। ये दोस्तों इसके अंदर प्राइस जैसे कि मेंशन है चार हज़ार छः सौ, लेकिन बहुत ही रेट ज़्यादा लिया तीन हज़ार सात सौ रुपया, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों अभी हम इसका जो कि बाकी कुछ इन्फॉर्मेशन देखते दिखा देते हैं, जैसे कि वोल्टेज लो वोल्टेज जो कि 160 वोल्टेज के अंदर भी ये वाला रनिंग होगा। एंड ये दोस्तों इसका कैपेसिटी जो कि है 44 100 जो कि चौवालीस वाट है, पावर वाट जो कि 120 वाट, 100 जो कि चौवालीस जो कि इसका कैपेसिटी दिया है। बाकी कुछ यहाँ पे हाई वोल्टेज जो कि 260 वोल्ट है। मतलब दोस्तों इसको ये वाला जो कंप्रेसर है इसको दोस्तों आप 300 लीटर तक जो कि फ्रिज है उसके अंदर आप इसको यूज कर सकते हैं, उससे ज़्यादा है तो आप इसको यूज नहीं कर सकते, यानी यूज कर सकते लेकिन कूलिंग आपका कम देगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों अभी हम आपको बताते हैं सिंगल डोर का क्या ऑलमोस्ट प्राइस आएगा, डबल डोर का क्या ऑलमोस्ट प्राइस आएगा। उसके बाद दोस्तों डी फ्रिज का क्या रेट आएगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों सिंगल डोर का जैसे कि मैं आपको बताया था पच्चीस सौ ऑलमोस्ट, एंड यहाँ पे डबल डोर का जो कि आएगा आपका, जैसे कि ये वाला तीन सौ लीटर वाला जो कि आपको दिखा रहा था अभी, इसका दोस्तों प्राइस जो कि आएगा तीन हज़ार सात सौ, ठीक है। एंड डी फ्रिज का दोस्तों यदि आप बढ़िया वाला जैसे कि पाँच सौ पचास लीटर पाँच सौ लीटर जो ऑलमोस्ट है, उसका दोस्तों कंप्रेसर का प्राइस आपको ऑलमोस्ट साढ़े पाँच हज़ार छः हज़ार ऐसे करीब आएगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों वो ब्रांड के ऊपर डिपेंड है एंड जो कि कैपेसिटी के ऊपर डिपेंड है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों ओवरऑल मैं आपको बता दिया हूँ फ्रिज का कंप्रेसर के बारे में, कंप्रेसर किस टाइप का रहता है, उसका प्राइस क्या है एंड लगाने का तरीका तो मैं अदर्स और भी वीडियो बना दिया हूँ, उसका लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे देख के आप पता कर सकते हो किस टाइप का जो कि इंस्टॉलेशन यानी फिटिंग करते हैं। और फिटिंग करके दोस्तों हम क्या चार्जेस लेते हैं ये आपको अभी बता देते हैं। जो कि सिंगल डोर का दोस्तों घर जाके कस्टमर के पाँच हज़ार पाँच सौ रुपया एंड कुछ कुछ अदर्स डिस्टेंस के हिसाब से छः हज़ार रुपया भी हम लेते हैं। आपके एरिया के एरिया में दोस्तों अलग रेट हो सकता है। और दोस्तों जो भी कुछ भी डाउट है क्वेश्चन है आप कर सकते हो। एंड इस टाइप से वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलता हूँ और एक नए वीडियो के अंदर। बहुत ही दोस्तों गर्मी के टाइम है, पसीना पसीना हो रहा हूँ। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। इस टाइप से वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you for watching this video. मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।